हेलो दोस्तों, आप सभी का स्वागत है आज की वीडियो में। आज की वीडियो में बात करेंगे, आपके लिए बहुत बड़ी खुशखबरी है। अगर आप यूपी में एक शिक्षक बनना चाहते हो, वो भी बड़े लेवल पर, वो भी आपकी अच्छी सैलरी हो, पचास हज़ार से ऊपर सैलरी हो, तो ये आपके लिए बहुत बड़ा मौका है। क्यों? क्योंकि आप सभी को पता है, जैसे कि ये न्यूज़ तो आप सभी को पता चली गई होगी कि यूपी में है जो वो न्यू टीचर्स वैकेंसीज आ रही है, न्यू टीचर्स रिक्रूटमेंट आ रही है दो हज़ार बीस में। बहुत इंपॉर्टेंट है, आपकी टीजीटी और पीजीटी के पद निकल के आ रहे हैं, जो कि आप न्यूज़ में देख रहे होंगे, इधर इधर अपडेट्स देख रहे होंगे आपको कि लगभग लगभग अट्ठारह से बीस हज़ार वैकेंसीज निकलने वाली है। लेकिन जो ऑथेंटिक सोर्स की बात करें तो लगभग लगभग जो वैकेंसीज निकलने वाली है वो आपकी निकलने वाली है सोलह हज़ार एक सौ तैंतीस पदों की भर्ती निकलने वाली है। ओके, क्यों? क्योंकि इसमें जो है वो लगभग लगभग कहा जा रहा है कि जो आपकी वैकेंसीज होंगी वो पंद्रह हज़ार के आसपास टीजीटी की होंगी और पंद्रह से दो हज़ार के आसपास आपकी पीजीटी की वैकेंसीज होंगी। जब पूरा का पूरा यूपी के आपका बोर्ड ने पूरा का पूरा विश्लेषण करा तो उनके पास इक्कीस हज़ार पद खाली नहीं मिले, लेकिन इक्कीस से बाईस हज़ार जो पद खाली थे ना, उसमें कुछ पद ऐसे थे जो बार बार रिपीट हो रहे थे, यानी कि एक ही पद को दो बार गिन लिया गया था। इसलिए जो न्यूज़ आ रही है वो अट्ठारह से बीस की आ रही है, लेकिन जो एक्चुअल वैकेंसीज हैं वो सोलह हज़ार तीन सौ एक सोलह हज़ार एक सौ तैंतीस के आसपास वैकेंसीज आपने देखने को मिलेगी। ये तो आपकी न्यूज़ होगी, छोटी सी बात है, वो सबको पता है कि आपको कल ये सारी की सारी नोटिफिकेशन मिल गई होगी। लेकिन मैं आपको क्या बताने वाला हूं, तो मैं आपको बताने वाला हूं कि जो आपकी नई शिक्षा भर्ती निकलने वाली है उसमें आपकी जो नई शिक्षा नीति आई है, आप सभी को पता है न्यू एन पी आई है ट्वेंटी ट्वेंटी की, क्या वो प्रभाव डालेगी इस वैकेंसी के ऊपर, और एक्चुअल में आपकी ये वैकेंसीज का नोटिफिकेशन कब आएगा, बहुत इंपॉर्टेंट है। बच्चे काफ़ी लंबे समय से वेट करते रहते हैं वैकेंसीज का यूपी में। तो अगर आप यूपी में एक शिक्षक बनना चाहते हो, अच्छे पद पर बनना चाहते हो, तो ये बिल्कुल आपके लिए ही पूरी की पूरी वीडियो है, पूरा का पूरा आपके लिए ही बनाई गई ये वीडियो है। ओके, वैसे आज की हमारी जो क्लास होने वाली थी वो सी डी पी के इंपॉर्टेंट चैप्टर वाइज क्वेश्चन की क्लास थी, लेकिन सुबह से लगातार बारिश हो रही है जिसकी वजह से जो नेट की प्रॉब्लम है वो ऊपर नीचे फ्लक्चुएट हो रही है, इसलिए मैंने वो क्लास नहीं ली। ये मैं आपके लिए इंपॉर्टेंट टीचर रिक्वायरमेंट लेकर आ गया, नोटिफिकेशन आपको बतानी थी क्योंकि ये भी आपके लिए बहुत इंपॉर्टेंट है। ओके, चलिए टाइम वेस्ट नहीं करते हैं। अब ये जो वैकेंसीज निकलने वाली है इसमें क्या शिक्षा नीति का प्रभाव पड़ेगा और साथ ही साथ में इस वैकेंसीज में आपको किस किस पद में या फिर किस प्रकार का रिक्वायरमेंट, किस प्रकार की एज, किस प्रकार की फीस, उन सभी के बारे में बात करेंगे। ओके, तो चलिए पहले हम बात कर लेते हैं कि ये जो टीचर रिक्वायरमेंट आने वाली है जो कि आपकी टी जी टी और पी जी टी टीचर्स की है दो हज़ार बीस में, जो कि अगर आपकी बात करें जाए ऑर्गेनाइजेशन यानी कि किस संस्था ने निकाली है, तो वो आपको सभी को पता है, उत्तर प्रदेश श्री सेकेंडरी एजुकेशन जो है, जो सर्विस सिलेक्शन बोर्ड है, उसके द्वारा ये वैकेंसीज निकाली गई है, ऑथेंटिक पब्लिकेशन के द्वारा, ऑथेंटिक बोर्ड के द्वारा निकाली गई है। पोस्ट की बात करी जाए तो दो पोस्ट निकलने को आ रही हैं आपकी टी जी टी और पी जी टी। अब यहाँ पर कई बच्चे कंफ्यूज हो रहे हैं कि सर पी आर टी यानी कि नीचे जो प्राइमरी लेवल की होती है वैकेंसीज वो नहीं आ रही है। बिल्कुल डियर, वो भी आपको देखने को मिलेंगी। अब ये जो है वो काफ़ी लंबे समय के बाद, जो कि कहा जा रहा है साढ़े चार साल के बाद पी जी टी और टी जी टी की वैकेंसीज निकली हैं। तो अब ये वैकेंसीज निकल रही है तो अब ये लगा लीजिए इसी के अनुसार में आपको यूपी टेट आपका जल्दी देखने को मिलेगा। अब आपको कमर कस लीजिए, आपके लगातार पेपर हैं, अब यूपी टेट देखने को मिलेगा जल्दी, साथ ही साथ में आपको सुपर टेट भी देखने को मिलेगा जिसको आप महाटेट बोलते हो। और यहाँ पर भी देखो मैंने आपका लिख दिया जो नंबर ऑफ वैकेंसीज है वो अप्रॉक्स में एटीन टू ट्वेंटी थाउजेंड के आसपास आपको वैकेंसीज देखने को मिलेगी। और जो सिलेक्शन प्रोसीजर होता है वो आप सभी को पता है, एक रिटन एग्जाम होता है जो कि ऑब्जेक्टिव टाइप होता है, फिर आपका इंटरव्यू होता है और फिर स्पेशल क्वालिफिकेशन जो होती है, चाहे वो आपका पी एच डी हो गया हो या फिर एम फिल हो गया हो, उन चीज़ की जो वैकेंसीज की जो आपके पास क्वालिफिकेशन होती है उस बेस पर भी आपका कुछ परसेंटेज होता है। कितना परसेंटेज होता है अभी मैं आपको बताऊंगा, टेंशन लेने की जरूरत नहीं है। एग्जाम डेट की बात करी जाए तो लगभग लगभग जो आपको एग्जाम डेट जो कह रहे हैं ये यहाँ पर, वो अक्टूबर के आसपास या फिर नवंबर के आसपास आपको एग्जाम्स भी होने को मिल जाएगा, इसका कंडक्ट होने को देखने को मिल जाएगा। और एप्लीकेशन की बात करी जाए तो इस महीने के लास्ट वीक में यानी कि अगस्त के लास्ट वीक में या फिर सितंबर के फर्स्ट वीक में, ध्यान रखिएगा अगस्त जो है वो आपका पच्चीस से लेकर सितंबर जो है वो आपका फाइव टू एट तक आपको ये वैकेंसीज की नोटिफिकेशन आपके ऑफिशियल जो यूपी टेट का, यूपी बोर्ड का जो नोटिफि आपका पूरा का पूरा पैटर्न होता है, पूरा का पूरा जो साइट होती है, वहां पर आपको ये वैकेंसीज देखने को मिल जाएंगी। ठीक है, ये तो आपको पता होगा कि क्या क्या है और क्या क्या नहीं है, वो आपको कैसे भरना है कैसे नहीं भरना, वो आपको ऑनलाइन जब प्रोसीजर आएगा आपको पता चल जाएगा। ये देखिए, इस चीज को और मुहैया करवा देता है ये आर्टिकल हिंदुस्तान टाइम्स का, जो कि आपका प्रयागराज का ही है। देख सकते हो यहाँ पर आपका प्रयागराज में ही पूरा का पूरा एक नोटिफिकेशन जारी करा था अखबार में, जो कि आप देख सकते हो। यहाँ पर भी ये बोल रहे हैं कि अट्ठारह से बीस हजार पदों पर भर्ती प्रक्रिया शुरू हो सकती है। पिछले साल ऑनलाइन से चालीस हजार रिक्तियां, यानी कि जो पिछले साल थी वो चालीस हजार की बात करी जा रही है, लेकिन वहां पर आई कितनी थी, आधी आई थी बीस हजार के आसपास। तो यहाँ पर भी अगर अट्ठारह की बात करी जा रही है, अट्ठारह से बीस, तो तभी मैंने आपको बोला जो कहा जा रहा है वो सोलह एक सौ तैंतीस के आसपास वैकेंसीज देखने को आपको मिलेगी।
आगे बात करें तो इसी के बारे में कुछ और चीज़ें भी लिख रखी हैं कि वेबसाइट जो है जहां पर ऑनलाइन यहां पर फॉर्म भरे जाएंगे वो वेबसाइट तैयार हो चुकी है, उसकी सिक्योरिटी ऑडिटिंग चल रही है कि वो वैकेंसी जो डालेंगे उस साइट पर वो साइट किस प्रकार से काम करेगी, जो कि अगस्त के अंत तक या सितंबर के पहले सप्ताह में आपको ये विज्ञापन जारी देखने को मिल जाएगा इस पूरे के पूरे आर्टिकल के अनुसार। अब इस आर्टिकल में एक इंपॉर्टेंट बात आई है। क्या है ये इंपॉर्टेंट बात? जो आपका न्यू एजुकेशन पॉलिसी है, एन ई पी है, उसके अनुसार कहा जा रहा है कि इस टीचर भर्ती में जो आपके यहाँ पर देखो क्या बोल रखा है, ये परसेंटेज आरक्षण की बात करी जा रही है। किस परसेंटेज की? तो दस परसेंट आरक्षण, यानी कि जो कमजोर वर्ग के लोग हैं ना उनको दस प्रतिशत आरक्षण देने की बात करी जा रही है, जो पहले लगभग लगभग तीन प्रतिशत होता था। कितना होता था? तीन प्रतिशत या फिर पांच प्रतिशत होता था, लेकिन अब उसको बढ़ाकर इन्होंने कितना कर दिया, डबल कर दिया, दस प्रतिशत। तो जो आप कमजोर वर्ग के या फिर वंचित वर्ग के जो विद्यार्थी हुआ करते थे, आरक्षण जिनको मिलता था, उनके लिए बहुत अच्छी बात है कि उनको भी पूरा का पूरा मौका दिया जा रहा है यहाँ पर। ओके, तो पूरा का पूरा यहाँ पर दस प्रतिशत की छूट दी जा रही है उन बच्चों को जो कमजोर वर्ग से हैं, जो संरक्षण या फिर आरक्षण के क्षेत्र से आते हैं। ओके, तो एक तो ये इंपॉर्टेंट बात होगी, यहाँ पर आपको कंफर्म हो गया होगा कि जो वैकेंसीज आ रही हैं वो बिल्कुल ऑथेंटिक है, बिल्कुल सही वैकेंसीज आने वाली हैं। अब इसमें एज की लिमिट की बात करी जाए तो एज लिमिट इसने इन्होंने बोल रखा है, यहाँ पर आप पूरा का पूरा आपको पढ़ने की जरूरत नहीं है, यहाँ पर केवल एक लाइन पढ़िए, twenty one year on the first day of July of the calendar year, यानी कि जब आपकी ये वैकेंसीज आएंगी तब आप जुलाई में, कैलेंडर ईयर के जुलाई में फर्स्ट, यानी कि ये जो चल रहा है अगस्त, इससे पहले वाला जुलाई में आप इक्कीस से ऊपर होने चाहिए, अबव होने चाहिए, तब आप इस वैकेंसीज के लिए हो एलिजिबल हो। बाकी पी जी टी और टी जी टी के लिए वैकेंसीज का जब नोटिफिकेशन आएगा उसमें ही क्लियरेशन दिया जाएगा कि कितनी एज लिमिट बोली जाएगी। ओके, अब यहाँ पर क्वालिफिकेशन की बात करी जाए तो टी जी टी की बात करी जाए तो टी जी टी में आपके पास ग्रेजुएट की डिग्री होनी चाहिए, यानी कि आपके पास कोई भी आपका ग्रेजुएशन हो उसकी डिग्री होनी चाहिए। और साथ ही साथ में जिस रिलेटेड सब्जेक्ट्स के लिए भर रहे हो, वैसे टी जी टी के लिए तो आपको भी पता होगा जिस सब्जेक्ट्स के लिए आप भरोगे उस सब्जेक्ट से रिलेटेड डिग्री होनी चाहिए। और साथ में या तो आप बी एड या फिर बी टी सी या फिर अदर ट्रेनिंग सर्टिफिकेट होना चाहिए आपको। क्या जैसे कि अलग अलग स्टेट्स में अलग अलग नाम से जाना जाता है इसको, इसलिए इन्होंने बोल रखा है बी एड, बी टी सी या फिर अदर एनी ट्रेनिंग सर्टिफिकेट होना चाहिए आपको। यहाँ पर किसी भी परसेंटेज की बात नहीं करी गई है, जो कि आपकी परसेंटेज जो होती है वो लगभग लगभग फिफ्टी परसेंट के आसपास होती है। बाकी जब नोटिफिकेशन आएगा आपको डिटेल में बता दिया जाएगा, ठीक है।
चलिए पीजीटी की बात करी जाए तो वही पोस्ट ग्रेजुएशन, यानी कि आप ग्रेजुएट के साथ जैसे बीकॉम, बीए या फिर बीएससी, उसके साथ साथ आप आपको पोस्ट ग्रेजुएट भी होना है, यानी कि एमकॉम, एमएससी या फिर एमए, इसकी डिग्री होनी चाहिए, वो भी जिस सब्जेक्ट्स के लिए आप फॉर्म फिल कर रहे हो उससे रिलेटेड। और साथ ही साथ में आपके पास बीएड की डिग्री होनी चाहिए। ध्यान रखिएगा यहाँ पर बीएड की बात करी गई है, ओके, क्योंकि पीजीटी के लिए क्या चाहिए होता है, आपकी बीएड की डिग्री बात करी जा रही है। ये आपका क्वालिफिकेशन की बात करी गई है। अगर आप क्वालिफिकेशन को और डिटेल में पढ़ना चाहते हो तो ये तो आपके लिए इतना बहुत है। बाकी मैंने आपको नीचे एक पीडीएफ का लिंक दे रखा है। किसका लिंक दे रखा है? मैंने आपको नीचे डिस्क्रिप्शन में पीडीएफ का लिंक दे रखा है, जिसमें आपका डिटेल में टीजीटी और पीजीटी दोनों के क्या है सिलेबस है, और सिलेबस के साथ साथ में आपके क्वालिफिकेशन की आपका पूरा का पूरा जो टीजीटी का है वो चौबीस पेज का पीडीएफ है और जो पीजीटी का है वो छत्तीस पेज का पीडीएफ है। तो अगर आप उनको रीड करना चाहते हो, हिंदी में है पूरा, रीड करना चाहते हो तो आप अच्छे तरीके से उसको रीड कर सकते हो। मोटी मोटी बातें मैं आपको यहाँ पर बता ही रहा हूँ वैसे, ओके। चलिए एप्लीकेशन फीस की बात करी जाए तो यहाँ पर इन्होंने ये अच्छी बात कर रखी है, एसटी जो बच्चे होते हैं, कैंडिडेट होते हैं यूपी वाले, उनके लिए दो सौ फीस है। जो एससी है उन बच्चों के लिए यूपी वालों के लिए चार सौ रुपये फीस है, और जो अनरिजर्व है यानी कि जो जनरल ओबीसी है उनके लिए इन्होंने सात सौ रुपये फीस रख रखी है। ये तो तीन बात होगी कि एसटी वालों यूपी वालों के लिए दो सौ रुपये, एससी कैंडिडेट यूपी वालों के लिए चार सौ रुपये, और अनरिजर्व कैटेगरी जो होते हैं जैसे कि जनरल और ओबीसी उनके लिए सात सौ रुपये फीस कर रखी है। वहीं पर ही जो पीडब्ल्यूडी वाले बच्चे होते हैं यानी कि पर्सन विद डिसेबिलिटी, जो बच्चे हैंडीकैप्ड होते हैं, उनके लिए यहाँ पर इन्होंने कोई भी फीस नहीं रख रखी। ये जो है वो बहुत अच्छी बात है, कोई भी किसी भी प्रकार की फीस यहाँ पर नहीं देखने को मिलेगी अगर कोई बच्चा हैंडीकैप्ड है और वो फॉर्म को फिल कर रहा है तो ओके। तो ये तो होगी आपकी एग्जामिनेशन फीस की बात। अब बात करें जाए एग्जाम का पैटर्न क्या होगा। एग्जाम का पैटर्न देखो साफ बोल रखा है कि क्वेश्चन जो होंगे वो आपके क्या होंगे, ऑब्जेक्टिव टाइप क्वेश्चन होंगे। टाइम जो मिलेगा आपको दो घंटे का मिलेगा ईच क्वेश्चन पेपर के लिए, ओके। ध्यान रखिएगा यहाँ पर ऑब्जेक्टिव टाइप। यहाँ पर आप इंटरव्यू की देखो बात नहीं कर रखी, इंटरव्यू मैंने आपको पहले ही बता दिया। ऑब्जेक्टिव टाइप क्वेश्चन होगा, दो घंटे का पेपर होगा, वो भी आपका कैसा, मल्टीपल चॉइस क्वेश्चन। और इसी की देखो पीजीटी और टीजीटी जो होता है वो सब्जेक्ट वाइज क्या होता है, सब्जेक्ट वाइज पेपर होता है। अब सब्जेक्ट वाइज मैं पूरा का पूरा सिलेबस बताना बैठूंगा तो ये वीडियो आपकी ये लगा लीजिए कम से कम तीन चार घंटे की बन जाएगी। इसलिए मैंने आपको बोला सब्जेक्ट वाइज मैंने आपको पीडीएफ दे रखा है। अगर आप सिलेबस डिटेल में पढ़ना चाहते हो, जिस बच्चे का जोन सा सब्जेक्ट में वो फिल करना चाह रहा है उसकी पीडीएफ मैंने आपकी टीजीटी की, और पीजीटी की, दोनों की पीडीएफ मैंने आपको नीचे मुहैया करवा रखी है, जो कि टीजीटी की चौबीस पेज की पीडीएफ है और पीजीटी की पीजीटी की छत्तीस पेज की पीडीएफ है। आप नीचे जाइए डिस्क्रिप्शन में, वहां पर आपको ये पूरा का पूरा पीडीएफ मिल जाएगा, उसको डाउनलोड कीजिए, आराम से उसको पढ़ सकते हो। आपका जोन सा सिलेबस, आपका जोन सा सब्जेक्ट है, जोन सी आप जिस चीज़ के लिए अप्लाई करना चाहते हो वो आप डिटेल में पढ़िए उसको। ओके, इसलिए मैंने आपको पूरा का पूरा मुहैया करवा दिया, आपको कहीं पर भी इधर उधर भटकने की जरूरत नहीं है। ठीक है, इतनी सी बात आप ध्यान रखिएगा। चलिए अब बात कर लेते हैं जो सिलेक्शन प्रोसीजर होगा, यानी कि आप एग्जाम देने के बाद एग्जाम क्वालिफाई करोगे तो उसमें किस किस चीज़ की बात करी जा रही है, जो मार्क्स का डिस्ट्रीब्यूशन हुआ है वो कहाँ कहाँ हुआ है। तो देखो, जो आपका रिटन एग्जाम होगा वो उसका पचासी परसेंट बात करी गई है। कितनी बात करी गई है? पचासी परसेंट मार्क्स की बात करी गई है, उसके कैलकुलेट होंगे। जैसे कि के वी एस का होता है वो पचासी या अस्सी और बाकी पंद्रह या बीस परसेंट इंटरव्यू का होता है। यहाँ पर बात करी जा रही है रिटन एग्जाम जो होगा वो पचासी मार्क्स, पिचासी प्रतिशत उसकी वेटेज होगी। इंटरव्यू होगा उसका दस प्रतिशत वेटेज होगा। क्या होगा? दस परसेंट वेटेज होगा, उसके दस प्रतिशत मार्क्स लगेंगे। स्पेशल क्वालिफिकेशन की बात करी जाए, जैसे कि फॉर एग्जांपल आपने पीएचडी कर रखी है या डी फिल की डिग्री है आपके पास, या फिर एमएड की डिग्री है आपके पास, या फिर आपके पास बीएड की डिग्री है, तो ये इसके आपके पाँच प्रतिशत मार्क्स जुड़ेंगे, जो कि दो प्रतिशत अगर आपके पास पीएचडी और डी फिल की डिग्री है तो उसकी, दो प्रतिशत आपके एमएड की डिग्री है उसकी, और एक प्रतिशत आपके पास बीएड की डिग्री। बीएड की डिग्री तो मैं ये मानता हूँ कि सब बच्चों के पास होगी ही होगी। पीएचडी जो होंगे उनके ज़्यादा परसेंटेज आपको यहाँ पर मिलेगा दो प्रतिशत, और जिसके पास एमएड की डिग्री होगी उसको भी आपका यहाँ पर प्रतिशत का फायदा मिलेगा दो प्रतिशत। तो ये डिग्री मैं ये मानता हूँ कि कम से कम नहीं तो आपका ये लगा लो पाँच से नौ प्रतिशत ऐसे बच्चे होंगे जिनके पास ये दोनों डिग्री होगी। दोनों डिग्री वैसे पॉसिबल नहीं होता दोनों की दोनों एक ही बार में कंफर्म होना, लेकिन हो भी सकता है पाँच से नौ प्रतिशत बच्चे जो होंगे ना उनको इस चीज़ का फायदा मिलेगा। बाकी बीएड तो सबके पास होता ही होता है, एक परसेंट मार्क्स आपका इसका जुड़ेगा। तो ये इन तीनों मार्क्स को जोड़ो तो आपका टोटल कितना होता है, हंड्रेड परसेंट का वेटेज होता है, और इसी में आपकी मेरिट बनेगी, इसी से आपका पूरा का पूरा सिलेक्शन प्रोसीजर बनेगा। ओके, तो ये था आपका पूरा का पूरा डिटेल नोटिफिकेशन जो कि आपको इधर उधर देखने पर नहीं मिल रहा था, जिसका मैंने आपको पीडीएफ भी दे दिया। डिटेल में पढ़ना चाहते हो पढ़ सकते हो, चाहे आप पीजीटी का फॉर्म भर रहे हो चाहे आप टीजीटी का फॉर्म भर रहे हो। ओके, अब बाकी आप जिस प्रकार से तैयारी कर रहे हो, देखो कमर कस लो, आप सभी को पता है जल्दी से जल्दी वैकेंसीज आपको देखने को मिलेंगी, जो कि देखा जाए तो आपके लिए गोल्डन अपॉर्चुनिटीज है, आपके लिए बहुत अच्छा मौका है इस बार एक अच्छे पद पर बैठना, एक अच्छी टीचिंग वैकेंसीज जॉब लेना बहुत इंपॉर्टेंट है, बहुत अच्छा मौका है आपके लिए। बिल्कुल तैयार हो जाइए, कमर कस लीजिए, क्योंकि बड़े बुजुर्गों ने कह दिया है कि किसी किसी के किस्से में आता है और मौका नसीब वालों के हिस्से में आता है। ओके, इसलिए मैंने आपको बोला बहुत अच्छी लाइन है, अच्छे से समझिएगा कि किसी किसी के किस्से में आता है और मौका नसीब वालों के हिस्से में आता है, इसलिए ये जो मौका है इसको पकड़ लीजिए कस के, अच्छी तरीके से जाने नहीं देना इसको। हंड्रेड परसेंट आपको इसमें अपना पूरा का पूरा एफर्ट लगाना है। जो भी आपकी वैकेंसीज आ रही है उसमें आपने अपनी एक सीट कंफर्म करनी ही करनी है। हमें नहीं मतलब है पंद्रह बीस हजार से मतलब, हमें एक सीट से मतलब है, हमें उसी को ही लेना है, अपने लिए लेना है। ओके, क्योंकि आप सभी को पता है मौका नसीब वालों के हिस्से में आता है। ओके, इंपॉर्टेंट है, ध्यान रखिएगा। बाकी डिटेल में एक बार पीडीएफ मैंने नीचे दे रखा है, जरूर पढ़िएगा, बहुत इंपॉर्टेंट आपको इन्फॉर्मेशन मिलेगी। जिस सब्जेक्ट्स के लिए आप अप्लाई करना चाहते हो इन्फॉर्मेशन आपको उस पीडीएफ से मिल जाएगी। बाकी वो पीडीएफ जो है मैं आपको टेलीग्राम, जो कि हमारी आईडी क्या है टेलीग्राम की, D K Gupta double one double two, बाकी वहां पर जाओ, आपको ये देखो, ये जो लोगो है ये हमारी एप्लीकेशन का भी लोगो है और ये वाला लोगो जो है हमारी चैनल का भी है और यही वाला लोगो हमारे टेलीग्राम चैनल का भी है। ओके, तो वहां पर मैं आपको इसका पीडीएफ अगर डिस्क्रिप्शन से आप डाउनलोड नहीं कर पा रहे हो तो वहां पर भी मैं आपको शेयर कर दूंगा, तो वहां से भी आप डाउनलोड कर लीजिएगा। बाकी ये जो मैंने आपको पूरा का पूरा डिटेल नोटिफिकेशन दिया है इसका भी पीडीएफ मैं आपको अभी टेलीग्राम में शेयर करवा दूंगा, तो वहां से भी आप डाउनलोड कर सकते हो। ओके, बाकी ये हमारे अदर सोशल मीडिया हैंडल है, आप कुछ ज्वाइन करो ना करो, लेकिन ये दो चीज़ जरूर ज्वाइन कर लो। एक हमारी ऑफिशियल लर्निंग ऐप जहां पर आप ऑनलाइन टेस्ट लगा सकते हो या किसी भी सब्जेक्ट्स की पीडीएफ की नोट्स ले सकते हो, और दूसरा जो हम पढ़ाते हैं, जो न्यू अपडेट देते हैं, वो आपको टेलीग्राम चैनल से ही मिलता है। तो ये दो चीज़ ज़रूर ज्वाइन कर लीजिएगा ताकि आपको सारी की सारी नोटिफिकेशन टाइम टू टाइम मिलती रहे, बिल्कुल वक्त पे मिलती रहे, आप वक्त से पीछे ना चलो। ओके, तो ये थी दोस्तों आज के लिए पूरा का पूरा एक डिटेल नोटिफिकेशन आपके आने वाले यूपी में वैकेंसीज के लिए। बाकी इससे रिलेटेड कोई भी डाउट हो, कुछ भी पूछना हो तो नीचे कमेंट बॉक्स में कमेंट कर सकते हो। बाकी किसी चीज़ के नोट्स चाहिए हो या कुछ पढ़ना हो तो उसके भी आपके नीचे कमेंट कर सकते हो। बाकी कल से हम अपना रेगुलर रखेंगे वही सी डी पी का जो most important chapter wise questions करवा रहे थे उनको। ओके, तो चलिए आज के लेक्चर में, आज के टॉपिक में बस आपको यही इंपॉर्टेंट अपडेट देना था। तो आज की वीडियो में दोस्तों बस इतना ही, आपसे फिर मुलाकात होगी एक नेक्स्ट टॉपिक में, एक नेक्स्ट लेक्चर में। जब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।